हालो एंड वेल्कम बैक डूर चनल का इसका नाम है एसर्जमू व्लोग और आप हो देख रहे हैं एसा जम wisdom व्लोग की तरफ से एक और नहीं वीडियो सो दोसो आज कि अपनी इस वीडियो में हम बात करें गे अए हम न्यू होंडा सीटी Ltd 2020 वीच सा इस तरह से आप ऑपनी होंडा सीटी फेसलिफट डियो की ब्याइव स्क्सक्सी इंजन यह देख सकते हो, और हैडलम्ज उनेट जो है वो पूरा का पूरा चेंज यहां पर मैं आपको बता देता हूं यहां पर आपको यहां पर एलेडी डियारल मिलेंगे और यहां पर आपको इंडिकेटर्स की पोजिशनिंग होगी जो की बहुत ही बढ़िया लग रही है देखन देख सकते हो बात करेंगे डिजाइनिंग की तो मुझे अभी परस्नली यह जो इसके डियारल्स और इंडिकेटर्स की पोजिशनिंग यह काफी इंप्रेसिव लग रहे हैं जो की न्यू वाय जन्ग जनरेशन इसको काफी जादा अट्रेक्ट करेंगी और अब साइड हैं यहां के टायर पर फाइल की तो यहां पर आफ workflow किया अपको घ्ला एदैन्या मिल रहे हो सेक्षिन की बात करे। हैं 17-50 की आपको ताय फ्लम मिलने वाली है अर देख सकते हो, हाँ न्यूसर ंटोर हैं आफ हैं प्रहमें तो दोर हैं को तो देख सकते हो और फ्रंट का दोर हन्ल का आफ अल खुड और willingness और उन्लूर अप संत कर सकते हो और यहां पर रिक्वेस्टियंसिंग बटन व्रेया गया है हॉ और Арब एजु की तो यहां पर पित इंडिकेटर्स लिए गया है जो की काफी बढ़ी आहां पर आपको रहे का संडूप जो कि आपको बाद में अपरेटर करके दिखाऊंगा और यह आपको शाक फिन एंटीना रहे गा कुछ इस तरह बात करते हैं अब होंडा सीटी के रेर व्यू की सो रेर का व्यू आपको कु आपको मिलेगा पूरा टेलम जो की क्वाइट इंप्रेसिब लग रहा है मुझे आपने डवली आरवी का भी टेलम देखे होंगे टॉप ऑफ दा लाइन बेंटेवे उसके भी काफी बढ़िया जो थे लीडी में टेलम जो आ रहे थे तो यह आप इसका कुछ रियर का लुक देख सकते हो और बात करें यहां पे तो यहां पर आपको रिफ्लेक्टर मिलेंगे चार पार्किंग सेंसर की फैसलिटी आपको यहां पर मिलेगी और यहां पर रिवर्स जो होगा वो कैमरा आपको मिलने बाला है बात करें अगर वूट की तो वूट एक्सेस करने के लिए आपको यहां पर हीडन बटन दिया गया है बूट एकसेस करते ही आपको 506 का एक मैसिव बूट स्पेस मिलेगा आपको होंडा सीटी में तो यह आप देख सकते हो फुली डैम करा गया है ताकि नाइज इन सिलेशन जो गी रियर टायर की वूट से कंट्रोल किया जाए तो यह आपकी स्टपनी रहेगी जो की अलॉए में ही रहेगी आर सोलां का जो लॉए रहेगा व इसमें रहेगा तो काफी बढ़िया बूट स्पेस आपको यहां पर मिलने वाला है तो दोसों एक और हाइलाइट फीचर है जो इसमार होंडा सीटी में लांच किया गया है यह है ले बुट्ति के हिसाब से काफी बढ़िया चीज है तो यहां पर रुकर सेंग बटन ताएगा तो यह आप देख सेंग करते हैं होंडा सीटी फेसलिफ्ट का इंटेर इंटेर में जाने से पहले मैं आपको गाडी की बता देता हूं यह आपको की रहेगी लॉग और यहां से उ कर सकते हैं इसको और बात करें डूर पैनल की तो यहां पर आपको वेज और ब्लै कलर का मिक्सर मिलेगा तो यह आप देख सकते हो अपर जो ड्राइवर आम रेस्ट होगी वो कुछ निंग उसमें कुछ निंग प्रोइड की जो की बहुत बड़िया चीज है और यह भी एक यह आप देख सकते हो और काफी बड़िया चीज लगिया मुझे ग्राइब करने में और बात करें दोर हैंडल्स की तो दोर हैंडल्स आपको कुछ प्रोम पनिश में मिलेंगे और यहां पर आलपूर पाव विंडोस के चंट्रोल रहें की लाओ को और यहां से मिरर आप कर स यहां पर आपको दो ट्वीटर की पुजिशने एक एक साइड पर रहेगा और यहां पर आपको चार स्पीकर्स की फैसलिटी मिलेगी इस म्योजिक होंड़ सीटी फेसलिफ्ट में तो दोसों बात करेंगा सीट की तो सीट का लग कुछ इस तरह से रहेगा जो की अपने यहां पर इंजन स्टॉड श्टॉप का फैसलिटी रहेगी यहां पर तोगल रहेंगे आपको हैडलेंप से कंट्रोल और हरलम अ उन-अफ करने कित करें अगर देरिग की तो स्टेरिंग आपको तूस्पोक्स टेरिंग मिलने वाला है तो यहां पर आपको सिल्पर एक्टें तो यह आप देख सकते हैं और आप सीधा बात करते हैं M.I.D. की तो M.I.D. जो होगी वापको कुछ इस तरह से मिलेगी जो आपको यहां पर लफ्ट साइड आपको जो मिलेगा वो मिलेगा आपको आर्पेमिटर जो की डीटल में रहेगा और बीच में आपको M.I.D. रहेगी प्र de Saudis यहां घू जो जो होगा भी zwyज रहेगा कि इतना ही आपको स्पीड में आपकी जो घामिय beating you और वो चल रहा है इस तो यह आप तो स्टार्ड इंजन ब्रेक प्लस पुश तो यह इस तरह की इंफॉरमेशन दे रहा है तो विच बरी गूर तू और यहां पे जो यह जो आपको कंट्रोल में रहा है तो यहां से आप इंस्रुमेंट क्लस्टर की जो लाइटनिंग है अपन डोन कर सकते हो तो यह वी एक बड आता है जिस तरह से आप अपने फॉन में एक डोला का सकते हो और वहीं चाँड को डोन कर सकते हो अचादी को अपने फिचर यह वह को आपको आटोमेटिक ही मिलेंगे और यहां पर आपको वन टच शन रूप मिलेगा तो यह देख निए और बात करें रिडिंग लैंच की तो वह आपको कुछ इस तरह से मिलेगी काफी बढ़िया डजाइनिंग का लग रहा है फोकस यह लाइट स्वाप को मिलने वाली है तो य यहां से कुछ आपको डैशबोर का लुप मिलने माला जो के प्लास्टिक में रहेगा तो इस तरह से और यहां पर आडो आटोमाटिक एस भी आप देख सकतें और यहां पर आपको अजब अगी लग रहे हैं जैसे पहले बाली होन्डा शी थी ती उसी तरह की पुछ नव ल आपको मिलने बाले है और यहां से आप प्रारेक्शन कॉंट्रोल एएस्पी का जो होगा वो फंक्शन आपको इसमें मिलने बाला है सो अभी चकाउट करते हैं रियर सीट कंपट मैंने फ्रंट वाली सीट आपनी हाइट के अगार्डिंग अडियर्स कर दी है करने में वी काफी अच्छा लग रहा है प्रीमियम फील आरही है और यह आपको कुछ सिल्बर में इसका हैंडल दिया गया मैं बैठ के देखता हूं कि कितना मुझे यहां पर लाइक स्पेस मिल रहा है तो यहां पर कुछ आम रेस्ट मिलेगी बात करें हैड रेस्ट की तो यह आपको तो यह आप देख सकते हो कुछ ही इस तरह से और बैक में जो रीडिंग लाइम पहूंगी इसकी आपको कुछ ही तरह से मिलने वाले है तो यह आप देख सकते हो इस तरह से आप इसके फंट का लुप देख सकते हो अगर ब्रेकिंग की तो इसमें फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक is important, रारे कम रागों में में किYए few परह रारोंप कि एक राख मनज के तो यहां पर आपको शेख और अपो भारेक्स byaga स्बहाट करें प्राएं प्रॉक्त जो होगी आपको स्क्रीन पे रिफ्लेक्ट हो जाएगी एक्षो रूम प्राइजिंग रहेगी वो यह है होंडा सीटी का बन पाइफ लिट का पैट्रोल इंजन सो इस तरह से आप इंजन का लियाओट डेच सकते हो और यहां पे आप रंका बोनेट देख सकते हो जो कि फुली न्यूट्रमीटर को टॉक जनेर्ट करता है जो कि सीवीटी और मैंडवल दोनों में आता है जो कि 1.5 लिटर वाला डीजल इंजन जो है वह हंड़ड पीएस की पावर जनेर्ट करता है 200 न्यूट्रमीटर टॉक तो दोस्तों यह था एक वाकरूंड आल न्यू होंडा सीटी की फेसलिफ 2020 का अगर आप जमू मैंसे भी कोई इस गाड़ी की बुकिंग या टेस्ट डाइव कराना चाता है तो आपको स्क्रीन पे एक नंबर रिफ्लेक्ट हो रहा होगा आप वहां पे कॉंटक्ट करके इस गाड़ी की बुकिंग और टेस्ट डाइव करवा सकते हैं और